सभी को नमसकार Tata Motors जल्द ही अपने SUV पोर्टफोलियो में एक और नए प्लेयर को जूरने की तयारी कर रही है कथित तौर पर Tata Motors की इस SUV का नाम Tata Blackbird होगा Harrier model से नीचे position करेगी और बजार में मुख्य रूप से Hyundai Crater को टक कर देगी लेकिन अभी company की तरफ से इसके बारे में आधिकारिक तोर पर कोई घुशना नहीं की गई है बता दे की ये company की best sailing SUV Tata Nexon का ही coupe version होगा और इसमें company advance features के साथ ही अत्याधुनिक तक्नीक का भी बखुबी इस्तेमाल करेगी company इस SUV में 1.5 लीटर की क्षमता का चार सिलिंडर युक्त रेवो ट्रॉन पेट्रोल इंजन का इस्तेमाल करेगी वहीं डीजल वेरियंट में 1.5 लीटर की क्षमता का रेवो टॉप डीजल इंजन इस्तेमाल किया जाएगा ये इंजन मैनुवल और आटोमेटिक दोनों ट्रांसमिशन गियर बॉक्स से लैस होंगी ये कूपे स्टाइल एस्यूवी एकसे एक प्लेटफॉर्म पर आधारित होगा जो नेकसॉन जैसा ही प्लेटफॉर्म है हालां कि इसके रियर ओवहेंग को और भी बढ़ाया जाएगा और वीलबेस भी लगभग 50 मिलीमीटर तक ज्यादा होगी एपिलर, विंडर स्क्रीन और फ्रांट डोर को मौझूदान एकसॉन से ज्यादा बढ़ा बनाया जाएगा वीलबेस बढ़ने के कारण कार के में ज्यादा केबिन स्पेस मिलने की उम्मीद है पिछले दरवाजे मौझूदान एकसॉन से ज्यादा लंबे होंगे आक्रामक रूप से धलान वाली रूफलाइन होगी जो टाटा ब्लेकबर्ट के साइड प्रोफाइल को फास्ट बैक लुक देगी इसके अलावा इसके भीतर बहतर लगेज स्पेस के साथ ही शांदार लेगरूम भी मिलेगा हाला कि अभी इस SUV के फीचर्स के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल सकी है लेकिन इसमें Dual Front Air Bag, Electronic Brake Force Distribution, EBD के साथ Henty Lock Braking System, ABS, Brake Assist, Emergency Stop Signal, Vehicle Stability Management, VSM Electronic Stability Control, EAC जैसे फीचर्स दिये जा सकते हैं जहां तक कीमत की बात है तो इस SUV की कीमत हैरियर से कम होगी और ये बजार में Hyundai क्रेटा को टक कर देगी